सो हेलो और वेलकम दोस्तो मैं हूँ अरको और आप देख रहो हाइटेक ब्रो दोस्तो आज का वीडियो का बेस्ट हेडफोन का बारे में अंडर रूपेज 5,000 और हर एक बार की तारे इन सभी को अम लोग रैंकिंग करेंगे और आज में ये भी आप लोगो पता चल जागा कि स्पेसिफिकली कौन सा हेडफोन आपके लिए सबसे आधा बढ़िया होगा आज से अगर तो आप लोगो वीडियो आगे मज़ा आएगा तो वीडियो का आगे पूरा एंज़ाइ कीजिए सो दोस्तों सबसे पहले यानि कि फिप नमर पे जो हेडफोन है हम लोग का लिस्ट में उसका नाम है बोट नीरवान है 751 ANC ये वाला हेडफोन 33 डेसिबल्स तक हाइब्रिड ANC प्रोवाइड करता है जो प्रैस का इस आप से ठीक टाक काम कर लेता है इसी के साथ इसमें आप चार्जिंग का भी फिचर है जहां पर अगर आप लोग इस हेडफोन को बस 10 मिर्ट चार्ज करते हो तो यह आपको 10 घंटा का प्लेबैक प्रोवाइट कर देता है बाकि इसमें आप लोगो मिल जाते हैं अपना सराउंडिंग का साउंड सुनने के लिए इसी के साथ य इसके बाड़े में बात करें दो बोट निर्वाना 751 ANC आप लोग को सारे 4000 का अंदर में मिल जाएगा इसका बेस्ट पाइन लिक्स नीचे डेस्क्रिप्शन में प्रोवाइड रहेगा बाइदावे दोस्तों जितना वी सारा हेडफोन होगा हम लोग का लिस्ट में उन सभ इसका नाम है JBL Tune 710BT इसमें भी आप लोगो मिलता है 40 mm का ड्राइवर्स जो आप लोगो बहुत ही अच्छा साउंड प्रेडूस करके दे देता है और यह भी आता है Bluetooth 5.0 connectivity के साथ wireless connection के लिए and auxport इसमें भी प्रेजेंट है उसके बाद यह वाला हेडफोन आप लोगो 50 तक extra playtime provide करता है बाकि इन सभी के साथ इसमें आप लोगो मिलता है dual pair option यानि कि दो अलग-अलग devices को आप लोग इसके साथ same time पे connect कर सकते हो और यह foldable design का साथ भी आता है जो इसको एक portable option बना देता है finally अगर इसके price के बारा हैं बात करें तो JBLT 710BT आप लोगो 5000 के अंदर में मिल जाएगा इसका भी best buy links नीचे provided रहेगा उसके बाद तिसरे नमर पे जो headphone है हम लोग का list में वो sony के तरब से है और इसका नाम है sony WHCH520 यह वाला headphone आता है swivel design का साथ और इसका driver size है 30 mm जो अच्छा quality sound आपको produce करके दे देता है और इसका Bluetooth 5.2 connectivity से यह आपका devices का साथ बहुत ही fast pair हो जाता है उसके बाद इसमें भी आप लोग को मिलते है 50 घंटा का लंबा battery life एंड यह वाला headphone को अगर आप लोग 3 मिनिट चार्ज करते हो तो यह आपको 13 घंटा का battery life प्रोवाइड करता है बाकि इन सभी के साथ इसमें आप लोग को मिल जाते है multipoint connection यानि कि दो devices को आप लोग सेम टाइब पे पेर कर सकते हो इसी के साथ inbuilt mic भी में प्रेजेंट है hands-free calling के लिए और voice assistant भी आप लोग इसमें मिल जाता है finally अगर इसका price के बारा में बात करें तो sony WHCH520 भी आप लोग को सारे 4000 का अंदर में मिल जाएगा लिंक्स निचे provided रहेगा उसके बाद दूसरे नामर पर जो headphone है हम लोग का list में उसका नाम है audio technica ATH-M20X यह एक wide headphone है जो आता है 40 mm strivers के साथ और इससे आप लोग एकदम top quality sound expect कर सकते हो बाकि इसी के साथ यह आता है circular earcup design का साथ जो noise isolation में मदद करता है उसके बाद इसमें आप लोग को मिलते है 10 inches का cable जो आता है connector और adapter के साथ दी बाकि यह सभी कामों के लिए ideal है जैसे के आपको recording करना है या podcasting करना है even casual listening के लिए भी यह बहुत ही तगड़ा option है finally अगर इसका price के बारे में बात करें तो audio technica का यह वाला headphone आप लोग को सारे चार हदर का अंदर में मिल जाएगा इसका भी best mind list नीचे provided रहेगा अभी finally number one पे जो headphone है हम लोग का list में वो sound code का तरप से है और इसका नाम में sound code by anchor q20i इसमें आप लोग को मिलता है 40 mm का dynamic drivers जो बहुत ही तगड़ा audio quality produce करता है और इसका earpads में memory foam लगा हुआ है तो यह बहुत ज़्यादा comfortable भी है उसके बाद इसमें आप लोग को मिलता है hybrid ANC जो एगन price wise tik-taug काम कर लेता है और इसमें transparency mode भी है which is similar to ambient mode उसके बाद इसमें आप लोग को मिल जाते है up to 40 घंटा का playtime with ANC on और वैसे आप लोग को 60 घंटा का playtime मिल जाता है बाकि यह भी fast charging को support करता है जहाँ पर बस 5 मिट का charge में आपको 4 घंटा का playtime मिल जाता है बाकि इन सभी के साथ इसमें भी आप लोग को multipoint connection वाला feature मिल जाता है जहाँ पर आप लोग दो डिवाइसे को same time पे connect कर सकते हो और यह वाला headphone आता है Bluetooth 5.0 connectivity के साथ फाइनली अगर इसका price के बारा हैं बात करें तो soundcode anchor q20i आप लोगो 4800 के अंदर में मिल जाएगा इसका भी bass buying लिस नीचे provided रहेगा दोस्तों अभी बात करते है कि कौन सा headphone के लिए आप लोगो जाना चाहिए तो देखिए अगर आपका budget 5000 है और उसमें आप लोगो सबसे तगड़ा wireless headphone चाहिए देन anchor q20i बेस्ट option रहेगा क्योंकि इसका sound quality excellent है और ये आपका कानों में बहुत जाता comfortably fit भी हो जाता है और इसी के साथ battery life भी इसका तगड़ा है और hybrid ANC भी आप लोग इसमें मिल जाता है तो definitely आप लोग इसका साथ जा सकते हो अगर आप लोग एक wired headphone चाहिए इसी budget में दिन बस सारे 4000 में आपको audio technique का ATS M20X मिल जाएगा और इसका भी audio quality एक दम top notch है और ये light white headphones भी है जो आप लोग long sessions तग use कर सकते हो and specially अगर आप लोग recorder हो या podcaster हो then ये वाला headphone आपके लिए best option रहेगा बाकि ये 5 headphones अपना अपना जगा पे बहुत यादा best है so इन सभी कुछ को consider करके हम लोग ये कह सकते है ये अभी का टाइम में ये ही 5 headphones है best headphones under Rs.5,000 and इन सभी का best buy links आप लोग को मिल जाएगा नीचे इन description में so दोस्तो बस आज का वीडियो यही तक था आज से अगर तो अपने को वीडियो पसंद आया होगा so वीडियो के एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पे नूई हो तो प्लीज हम लोग का चैनल i-tech ब्रोको जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा हम लोग ऐसे ही टॉप 5 बेस्टा वीडियोज बनाते रहते और दोस्तो अगर इससे भी कोई अच्छा हेटफोन सम्रूर सी छूट गया हो देन वो भी आप लोग कमेंट्स में बता सकते हो बाकी बस दोस्तो आज का वीडियो को इधर ही खतम करते है मिलते हैं अगला वीडियो में तिल देन बाई बाई